हे दोस्तों जैसे की मैंने वादा किया था कि जार्खन करमचारी चयन आयो जैसे सी की दोवर आयो जित जार्खन एकसाइज कॉंस्टेवा जार्खन उत्पाद सिपाही 2022 के बारे में चलन बद्ध तरीके से अस्टेव बाई स्टेव आपको उत्तेवन होने के लिए मदद करूंगा तो हे गाइस वेलकम बैक माई यूटूब चैनल वीके गुगर अगर आप इस चैनल में नए हैं तो किर्पिया इस चैनल को सब्सक्राइब करें बेल बटन को दबाएं और अपने दोस्तों के साथ शे परिच्छा में उत्तिर्ण होने के लिए आपको मुख्यता चार अस्टेप में उत्तिर्ण होना बहुत जरूरी है जिसमें से दिगत्त वर्ष की भाती ना होते हुए इस वर्ष लिखित परिच्छा से पहले फीजिकल यानी सारीरिक धक्षता को सरकार अनुमती दी है अर्थाथ आपको सबसे पहले सारीरिक धक्षता फीजिकल को पास करना होगा जिसमें दोड़ वगा सारीरिक मापदंड है इसको पास करने के बाद आपको लिखित परिच्छा जो की तीन पेपर का है उसमें से भासा में उत्तिर्ण होना बेहद ही जरूरी है आपकी दूसरी कोपियां तभी जाच होगी या आपको उत्तिर्ण तभी माना जाएगा जब आप भासा में पास हुए हो इस लिखित परिच्छा के बार आपका डोकुमेंट वेरिफिकेशन का आता है डोकुमेंट वेरिफिकेशन में जो वेकेंशी निकली है और जो वेकेंशी का नोटिफिकेशन है उसी के आधार पे उसी के आधार पे आपको डोकुमेंट सारा बनाना पड़ेगा डोकुमेंट वेरिपिकेशन के बाद अंत में आपका मेरी लिस्ट जारी की जाएगी उम्मीद है कि आप हमारे साथ कदम से कदम चले और उत्तिर्ण होने में हमारी वे सरसुपकामनाएं आपके साथ रहेंगी थैंक्यू